जालावार जिले की ग्राम पंचायज शोरती में कुछ दिन पहले नालियों का निर्मार काम शुरू हुआ था एक नाले पर रास्ते के लिए पुलिया का निर्मार भी करवाया गया था लेकिन काम पूरा भी नहीं हुआ और पुलिया पहले ही तूट कर छती ग्रस्त हो गई ग्रामिडों ने बताया कि कुछ दिन पहले ही समशान की तरफ नालियों का निर्माल कराया जा रहा था लेकिन रास्ता नहीं होने के कारण एक पुलिया का निर्माल करवाया गया जो पहली ही बरसात में तूट गई और पूरी तरह से छतिग्रस्त हो गई तस्वीरों से आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि नालियों और पुलिया में कितनी घटिया सामागरी से निर्मालत कराया गया होगा जो सुचारू रूप से शुरू होने से पहले ही तूट कर छतिग्रस्त हो गई दूसरी तरफ सरपंच के द्वारा इंटरलॉकिंग का कारे भी करवाया जा रहा है लेकिन उसको भी अधूरा छोड़ दिया गया है ग्रामीरो का रोप है कि सरपंच अपनी मनमानी कर रहा है और समाधान के बजायत थाने में F.I.R कराने की बात कहता है पर कुरंचा पहले से इंटरलोक था उसको उधेड कर वाफिस नवीनी करन कर रहे है पानी वहाँ बंचिलाल मेरोटा के गर के वहाँ से पंचाइज बवन के तरफ पानी बेकर जा रहा था उसको इन्होंने यहाँ से रोप कर वाफिस इदर निकालने की कोशिश की उसमें तीन चार मकानों में पानी बराया एट तरफ से बीच में उन्होंने इंटरलोकिंग किया तो खुरंचा सही जा रहा था बीच में कुछ नीचे उचे के चक्कर में कुछ सरपन्च चनौ से पहले तो बड़े बड़े दावे आम जनता से कर लिये जाते हैं लेकिन जब सरपन्च का पद मिल जाता है तब सारे दावे होखले नजराते हैं जालावार से मेवाट टाइम्स टीवी के लिए सद्दाम खान की रिपोर्ट मेवाट की तमाम एहम खबरों के लिए मेवाट टाइम्स टीवी का यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब कर लें